बड़े बूढ़े कहकर गए हैं कि सर्दी के दो ही इलाज, रजाई और
ए रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं नहीं, it's okay, it's okay.
अबे रजाई और चाय, तुम कहाँ कहाँ घूम आए मेरे भाई। वैसे ठंड ने फाड़ रखी है चादर, और ऐसे में निकला है सबका बिरादर माने rahul gandhi। भाई ऐसी ठंड में ऐसी फितूरी सी टी शर्ट पहन कर निकला है, नगरी नगरी द्वारे द्वारे घूम रहा है, क्यों? अबे मजनू नहीं बना भाई, देश को जोड़ने निकला है अपना। और यात्रा से अधिक ये टी शर्ट चर्चा में आ गई है, क्योंकि एक टी शर्ट इंसान को तपस्वी बना सकती है।
Who called Rahul Gandhi a tapasvi.
B J P वालों की पता नहीं क्यों फटी पड़ी है, पर इस बीच एक डेस्परेशन जो दिख रही है उस पर बात नहीं हो रही किसी के द्वारा। आज भाई साहब की उसी डेस्परेशन को दिखाएंगे, वीडियो के अंत में तगड़ा कटेगा। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए आज की ताज़ा खबर। तो जी इस देश में कदाचित पहली बार सर्दी पड़ी है, राहुल जी को पता नहीं होगा और कि भाई दिल्ली में इस समय बहुत ठंडा होता है, तो वो कुछ ऐसे घूम रहे हैं मोदी जी की तरह कैमरा वाले को अपने साथ में लेकर। पर सेल्फ ट्रोलिंग पता है किसे कहते हैं? ये देखिए। अब जी ऐसा हुआ तो पूरे मीडिया में एक ही बात की चर्चा हो रही है कि rahul gandhi ने ठंड की ले रखी है, राहुल जी का खून गर्म है, राहुल जी महान आत्मा, उन्हें ठंड नहीं लगती है। ये सब हेडलाइन में नहीं है, ये एक्चुअली मीडिया कवरेज पढ़ते हुए मेरे दिमाग में आ रहे थे वाक्य। मीडिया ने एक साली टी शर्ट पर पूरे दिन चर्चा कर डाली है। एन डी टी वी वालों की कवरेज देखो,
जो सवाल कह रहे हैं कि rahul gandhi जी को ठंड क्यों नहीं लगती है, वो हाफ टी शर्ट पहन के चल रहे हैं।
और ये जी न्यूज़ वाले राहुल जी की टी शर्ट का दाम ढूंढ लाए।
आज जब rahul gandhi अपनी यात्रा पर निकले तो उन्होंने कुर्ता पजामा पहनने की बजाय एक महंगी ब्रांडेड टी शर्ट पहनी हुई थी।
और राहुल जी ने इस बीच महात्मा गांधी बनने का प्रयास किया। मीडिया ने पूछा कि भाई ठंड नहीं लगती? राहुल जी बोले इस देश के किसान और मजदूर से पूछो, बच्चों से पूछो, मुझसे पूछ रहे हो।
अच्छी बात बोली, आपको अच्छी लगी तो ऐसे थोड़ा मार दीजिए हाथ आप।
वैसे यदि मोदी जी अपनी मम्मी से मिलने मीडिया को लेकर पहुंच सकते हैं तो rahul gandhi जी की मीडिया कवरेज में भी क्या ही बुराई है। बात इस टाइम फोड़ू मीडिया के लौंडों पर होनी चाहिए। साला कच्छे के साइज से लेकर रजाई में गर्मी नाप के आ जाएंगे आपके सामने, पर पानी की कवरेज कहां तक पहुंची है वो इस सरकार से ये लोग सवाल नहीं पूछ रहे हैं। हम बताएंगे आपको, इन भटूरे वालों को भी।
चुप हो जा, सातवीं फेल।
वैसे तो जी rahul gandhi जी जो है ना वो भी मम्मी के साथ दिख रहे हैं, पर चलिए हम काम की बात पर चलते हैं हम थोड़ा सा। तो जी बात इतनी हुई कि एक साइड rahul gandhi के टी शर्ट में घूमने को तपस्या कह रही है इस सर्दी में। इन भाई साहब ने तो rahul gandhi को राम से ही कंपेयर कर दिया, अब इससे ज्यादा क्या बात हो सकती है। और ये जो चुल्लू पुल्लू लोग हैं ना, इनके तो मैं गिन ही नहीं रहा हूँ, ये आप खुद ही पढ़ लेना स्क्रीन पर। बाकी बी जे पी वाले भाई अलग ही हैं। ये अमित मालवीय जी हैं, ये B J P I T cell वाले, ये rahul gandhi को ट्रोल कर रहे हैं। कितना काम है भाई साहब के पास। मध्य प्रदेश का गृह मंत्री दीपिका को ट्रोल कर रहा था, उसके पास भी कितना काम था। भाई तुम ट्रोल कर लो, मंत्री हमें बना दो।
ए हे, रहा नहीं जाता।
शायद ज़्यादा बड़े बोल बोल गया मैं, पर चलिए अब भाई बोल दिए हैं तो। लेकिन इस यात्रा को rahul gandhi का कमबैक बताया जा रहा है। स्क्रीन पर दो उदाहरण दे रहा हूं बस, राजदीप सागरिका, पति पत्नी, rahul gandhi का पप्पू टैग धुला, rahul gandhi महात्मा, rahul gandhi की वापसी, rahul Gandhi coming of age. मतलब भाई इन भाई साहब से जितना कमबैक करवाया गया ना, कमिंग ऑफ एज करवाया गया है, इतना बुलाने पे भगवान आ जाते। तो चलिए भाई अब भाई का जो कमबैक है वो देख लेते हैं, जिससे डेस्परेशन दिखेगी और जिसके लिए हमने वीडियो बनाया है एक्चुअली में। तो जी जैसा बताया भाई का कमिंग ऑफ एज अभी फिर से हो गया है। दो हज़ार नौ से प्रारंभ करते हैं। पूरे साल में N D T V, B B C, Hindu, Economic Times और टॉप न्यूज़ सबने rahul gandhi का कमिंग ऑफ एज करवाया है। दो हज़ार नौ का बताया मैंने। इस साल लोकसभा चुनाव भी थे ना, तो अधिक मेहनत की गई थी। दो हज़ार दस में आई बी एन वालों ने rahul gandhi का कमिंग ऑफ एज करवाया। फिर दो हज़ार ग्यारह में एन डी टी वी वालों ने करवा दिया। दो हज़ार बारह में राजदीप ने rahul gandhi के मैच्योर होने पर पूरा आर्टिकल लिखा। दो हज़ार चौदह में राजदीप ने राहुल का कमिंग ऑफ एज करवाते हुए एक पूरी चैनल पर डिबेट करवा दी और बी बी सी ने उसी साल आर्टिकल लिखा। दो हज़ार चौदह में भी इलेक्शन थे। दो हज़ार सोलह में डेली ओया ने आर्टिकल छापा और फिर फर्स्ट पोस्ट वालों ने भाई की कमिंग ऑफ एज करवाई। दो हज़ार सत्रह में डी एन ए वाले यही कमिंग ऑफ एज की सड़ी स्टोरी ले आए और फिर इंडियन एक्सप्रेस वाले भी। और ये देखिए दो हज़ार उन्नीस के इलेक्शन से जस्ट कुछ समय पहले rahul gandhi का कमिंग ऑफ एज कितने बड़े लेवल पर पहुंचा। Quint, Straits Times, Wire, Statesman, Economic Times, सबका इलेक्शन से पहले, जस्ट पहले rahul gandhi को कमिंग ऑफ एज करवाना। और अब फिर से इलेक्शन आ रहे हैं कुछ समय में, तो जी बिल्डिंग बनानी है, फिर से आरंभ कर दी गई है सारी चीज़ें। पर दिक्कत यह है कि सीमेंट की जगह ना सीमेंट पोता जा रहा है दीवार पर। दो हज़ार चौबीस में कम ही समय रह गया है। ये यात्रा एक मोमेंटम बनाने का प्रयास लगता है और डेस्परेशन भी, इसीलिए क्योंकि कदाचित राहुल जी इस बार सर्दियों में क्रिसमस पर, नए साल पर अभी तक विदेश नहीं गए हैं। बड़ी कुर्बानी है ये, बहुत बड़ी कुर्बानी है। तो डेस्परेट भी दिख रहे हैं। पर्सनली मुझे तो अच्छी लगी है डेस्परेशन, कुछ तो मुकाबला हो, पर क्या दो हज़ार चौबीस में मुकाबला होगा और असली डेस्परेशन क्या है वो अगले अध्याय में देखते हैं। तो जी राहुल जी गजब इंस्पायर्ड हैं जस्टिन ट्रूडो से। ट्रूडो क्वांटम थ्योरी जानते हैं, राहुल जी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जानते हैं, ट्रूडो बॉक्सिंग से फिट रहते हैं, राहुल जी अकीडो करके फिट रहते हैं। ट्रूडो का कुत्ता प्रेम मीडिया में, rahul gandhi का कुत्ता प्रेम मीडिया में, ट्रूडो मानवों की हेल्प करने वाला, राहुल जी भी मानवों की हेल्प करने वाले। अब ये सर्दी में टी शर्ट वाला भी वहीं से आ गया हो तो पता नहीं, क्योंकि कनाडा वाले जो भैया है ना वो राहुल के साथ वो भी एक प्रकार के महामानव हैं। दोनों बड़े बुजुर्गों की विशेष भी पूरी करते हैं। मोदी जी से मार्केटिंग में कम नहीं है हमारे राहुल जी, पर जो डेस्परेशन दिख रही है क्या वो इलेक्शन जितवा पाएगी? तो जी नरेंद्र मोदी को दो हज़ार चौदह में जितने वोट मिले थे ना, दो हज़ार उन्नीस में उससे छह करोड़ वोट लगभग अधिक मिले थे। कांग्रेस छह करोड़ वोट काट भी ले इस दो हज़ार चौबीस के इलेक्शन में तो भी दो हज़ार चौदह तक पहुंचती है बात। फिर केजरीवाल खुद वोट काट रहा है हर स्थान पर कांग्रेस के। गजब बात यह कि बीजेपी के वोट नहीं काट पा रहा है केजरीवाल दिल्ली में भी। और ऊपर से ये नल से जल स्कीम, दो हज़ार उन्नीस में केवल सत्रह प्रतिशत भारतीयों के पास नल से पानी आता था। दो हज़ार चौबीस तक टारगेट बनाया गया कि सौ प्रतिशत लोगों के पास नल से पानी आएगा हर गांव में। आज ये लगभग साठ प्रतिशत तक हो चुका है। दो हज़ार चौबीस तक होने की पूरा होने की बड़ी संभावना है। पिछली बार इन्हीं स्कीम से इलेक्शन जीते थे बीजेपी वाले, ये तो धतूरा लॉबी भी मानती है।
Voter has been bullshitted for too long in the name of schemes. The voter in this country does not trust the Congress schemes. Forget it. Anything that happened in the past, very little got to her. Very little. This time, L P G, the house, even if you, government didn't build the house for you, you were building a house, they gave you one and a half lakhs. One after the other, village, and I was looking for evidence to the contrary. And many of the people we traveled with, we were a group, we were hoping to see evidence for the contrary, but we were not finding it. We were fighting, finding gas cylinders. We would even peek inside the houses and find a gas cylinder. So you build a house, government gave you a lakh and a half. You build a toilet, government gave you fifteen thousand. Government didn't come and build the toilet for you. What did the government do? They used direct benefit transfer. They used something that in this city and in this, uh, one square kilometer, uh, periphery, everybody gets very angry about. They used the JAM Trinity, that is Jan Dhan account, Aadhaar.
अब ऐसे में कांग्रेस क्या उम्मीद लगाकर बैठी है पता नहीं, डेस्परेशन दिख रही है, परंतु अच्छा है हमारे जैसे लोगों का मनोरंजन और कंटेंट हमको भी दोनों ही चीज़ें मिलती हैं। पर राहुल जी डेस्परेट दिख रहे हैं या दिखाए जा रहे हैं, जो भी है, ये डेस्परेशन मज़ेदार है। आप क्या सोचते हैं हमें बताइए। सपोर्ट करिए यू पी आई और Patreon के माध्यम से। सारी चीज़ें आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएंगी, स्क्रीन पर भी आप देख सकते हैं। आप देख रहे थे आज की ताज़ा खबर। जय हिंद, जय भारत।